हाय, ये जो आज जिसके बारे में बात करना चाह रहा हूँ, वो एक आर्टिकल है जो कि अभी लिखा गया है न्यूज़ क्लिक में। ये दरअसल पिछले दिनों मैंने बैंगलोर में एक कॉन्फ्रेंस में विज़िट की थी और वहाँ पर अज़ीज़ प्रेम जी विश्वविद्यालय के बच्चे आए थे और उनकी एक प्रेजेंटेशन देखने के बाद दरअसल I was compelled to write this article. उसमें मालूम पड़ा कि वो क्लाइमेट एक्शन प्लान पे काम कर रहे थे जो बेसिकली जलवायु परिवर्तन हो रहा है और उसका क्या असर शहरों में पड़ रहा है, खासकर बैंगलोर को लेकर। तो बहुत मज़े की बात है कि बैंगलोर जैसे शहर में जहाँ अभी कर्नाटका में सरकार बनी है, पिछले तीन सालों से वहाँ पर नगर निगम नहीं है। लेकिन नगर निगम ना होना एक बात है, लेकिन वहाँ पर प्राकृतिक आपदा तो बहुत तेज़ी से आ ही रही है। पिछले दिनों वहाँ फ्लडिंग थी और फिर हीट आइलैंड इफ़ेक्ट भी बार बार हो रहे हैं। लेकिन वहाँ आपदा प्रबंधन एक कोई नागेश जी हैं जिनके नाम से शुरू होता है और वहीं पर ख़त्म होता है, जो कि एक क्लार्क है डिज़ास्टर मैनेजमेंट ऑफिस में। ये सिर्फ बैंगलोर का सवाल नहीं है। शिमला में जब हम लोग इस शहर की सेवा करें तो शिमला की एक atlas तैयार किया गया था, जहाँ पर वार्ड स्तर पर जो वल्नरेबिलिटीज़ है, मतलब क्या क्या यहाँ पर ऐसी समस्या है जिनको प्राथमिकता पर देखना ज़रूरी है, क्योंकि दोनों तरह के जो डिज़ास्टर्स हैं, एक जलवायु परिवर्तन से और एक नेचुरल जिसमें हम अर्थक्वेक बोलते हैं, उसका असर साफ तौर पर लोगों को पड़ेगा। और कितनी अडेप्टेबिलिटी है, कितनी तैयारी है, उसके लिए ये योजना बनती है शहरों में। और उस योजना में आ, लोगों की जन भागीदारी होना ज़रूरी है। पहले तो योजना बनना ज़रूरी है, जन भागीदारी से योजना बनना ज़रूरी है और उसमें फिर कार्रवाई बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज करीब जो आठ नौ हज़ार हमारे बड़े छोटे शहर हैं देश में, वहाँ पर अस्सी शहरों में भी इस तरह से योजना होगी। ज़्यादा से ज़्यादा हमारा स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लान है, डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लान है, जो कि हवा में सेकेंडरी डाटा के आधार पर बनाया जाता है, लेकिन निचले स्तर पर नहीं। और इसीलिए हमारे जब आपदा होती है उसमें बहुत ज़्यादा मौतें, बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। आज ज़रूरत इस बात की है कि शहरों को मजबूत किया जाए और उसमें ये आपदा प्रबंधन के काम को मजबूत किया जाए। इस आर्टिकल में और आपको जानकारी मिल सकती है। धन्यवाद।